नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। बिहार में खेल विश्वविद्यालय की स्थापना का रास्ता हुआ साफ। पटना हाईकोर्ट ने तीसरी लहर से बचाव की तैयारी को लेकर सरकार को किया तलब। अवैध Balu khanan से मोटी कमाई करने वाले तेरह अधिकारी हुए suspend. Encounter specialist Manu Maharaj बने भारत तिब्बत सीमा पुलिस के डी I जी। बिहार में मानसूनी चक्र फिर से हुआ सक्रिय। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। पटना हाईकोर्ट ने तीसरी लहर से बचाव की तैयारी को लेकर सरकार को किया तलब। कोरोना वायरस की संभावित तीसरी लहर को लेकर बिहार का सिस्टम कोई चूक नहीं करना चाहता है और इस बात की निगरानी खुद हाईकोर्ट भी कर रहा है। बीते दिन मंगलवार को पटना हाईकोर्ट ने कोरोना की संभावित तीसरी लहर से बचाव की तैयारी को लेकर बिहार सरकार से जवाब तलब किया है। कोर्ट ने सरकार से यह पूछा है कि तीसरी लहर से बचाव को लेकर क्या तैयारी की गई है। इसके अलावा कोर्ट ने कोरोना और उसकी समस्या से जुड़े कई जनहित याचिकाओं पर सुनवाई की। इस दौरान वैक्सीनेशन और कोरोना से जुड़ी सही जानकारी नहीं देने पर भी सरकार को फटकार लगी है। सरकार के हलफनामे में पहली और दूसरी डोज लेने वाले लोगों का सही आंकड़ा पेश नहीं किया गया, जिसके बाद पटना हाईकोर्ट ने तीस जुलाई तक दोबारा हलफनामा दायर करने का समय दिया है। अवैध Balu khanan से मोटी कमाई करने वाले तेरह अधिकारी हुए सस्पेंड। सूबे में अवैध Balu khanan करने वाले काला बाजारों के साथ ही उन्हें शह देने वाले अधिकारियों पर भी गाज गिर रही है। पिछले दिनों ही सरकार ने आर्थिक अपराध इकाई की टीम को संलिप्तता पाए जाने वाले अधिकारियों की संपत्ति की जांच का आदेश दिया था। अब जांच रिपोर्ट के आधार पर सरकार ने दो I P S, चार डी एस पी, एक एस डी ओ समेत तेरह अधिकारियों को निलंबित कर दिया है। बताते चले कि राज्य सरकार ने इन सभी अधिकारियों को प्राथमिक जाँच में दोषी पाने के बाद इसी महीने चौदह जुलाई को पद से हटा दिया था, जिसके बाद ई ओ यू की प्रारंभिक जांच में इन तमाम अधिकारियों को अवैध Balu khanan का दोषी पाया गया था, जिसके बाद इनकी संपत्ति को जांचने का आदेश भी सरकार ने जारी किया था। बता दें कि इन सभी को निलंबित करने के बाद केवल जीवन यापन भत्ता ही दिया जाएगा। राज्य में सात आई ए एस व पांच I P S का विभिन्न अहम पदों पर हुआ ट्रांसफर। बिहार सामान्य प्रशासन व विभाग ने अधिसूचना जारी की है, जिसमें बड़े पैमाने पर आई ए एस व I P S अधिकारियों का तबादला बीते दिन किया गया है। जारी अधिसूचना के मुताबिक सीनियर I P S अधिकारी ललन मोहन प्रसाद को कोशी रेंज का डी I जी, जितेंद्र मिश्रा को पटना का डी I जी और होमगार्ड व अग्निशमन का नया डी I जी बनाया गया है। वहीं राजेश त्रिपाठी को आर्थिक अपराध इकाई का डी I जी बनाया गया है। I P S Ravindra Kumar को छपरा रेंज का डी I जी, प्रणव कुमार प्रवीण को बेतिया का उप महानिरीक्षक, मनोज कुमार को माध्यमिक शिक्षा विभाग का निदेशक, संजय कुमार को स्वास्थ्य विभाग का विशेष सचिव, अवनेंद्र प्रताप सिंह को प्राथमिक शिक्षा का निदेशक, गिरिवर दयाल सिंह को युवा कल्याण एवं खेल निदेशालय का निदेशक, डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह को पंचायती राज का निदेशक, संजय सिन्हा को गन्ना उद्योग का नया लेखायुक्त बनाया गया है। इसके अलावा श्रीकांत शास्त्री का तबादला करते हुए बिहार शिक्षा परियोजना परिषद का राज्य परियोजना निदेशक बनाया गया है। दिलीप कुमार को अगले आदेश तक उद्योग विभाग का विशेष सचिव बनाया गया है। साथ ही सन्नी सिन्हा को परिवहन विभाग का अपर सचिव के पद पर पदस्थापित किया गया है।
Encounter specialist Manu Maharaj बने भारत तिब्बत सीमा पुलिस के डी आई जी। बिहार में सारण क्षेत्र के डी आई जी व दो हज़ार पाँच बैच के I P S अधिकारी Manu maharaj अब पांच सालों के लिए बिहार को अलविदा कहने जा रहे हैं। Manu maharaj को केंद्रीय प्रतिनियुक्ति मिली है, जिसके तहत वे भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि I T B P में डी आई जी बने हैं। इसके साथ ही वे पद ग्रहण करने के बाद से पांच सालों तक केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर ही रहेंगे। बिहार गृह विभाग ने Manu maharaj के केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से संबंधित अधिसूचना को जारी कर दिया है। बताते चले कि Manu maharaj हिमाचल प्रदेश के शिमला के रहने वाले हैं। सारण का डी आई जी बनने से पहले Manu maharaj मुंगेर डी आई जी और पटना एस एस पी भी रह चुके हैं। उन्हें सिंघम भी कहा जाता है। उनकी जगह पर अब निगरानी अन्वेषण ब्यूरो में तैनात रविंद्र कुमार को सारण का नया डी आई जी बनाया गया है। कलाकारों के विकास के लिए माटी कला बोर्ड का प्रस्ताव हुआ पेश। बिहार विधानमंडल के मानसून सत्र में सदस्यों द्वारा जनता के हित और विकास से संबंधित कई प्रस्ताव लाए जा रहे हैं। इस क्रम में मिट्टी से संबंधित कलाकारों के विकास के लिए विधान परिषद सदस्य रामचंद्र पूर्वे ने राज्य में माटी कला बोर्ड के गठन का प्रस्ताव रखा। उन्होंने इसे जरूरी बताते हुए कहा कि वर्तमान में मिट्टी से जुड़े बर्तनों, कुल्हड़ की चाय आदि की खूब मांग है, जिस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए। वहीं इस पर जवाब देते हुए उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने भी समर्थन किया है। उन्होंने कहा कि सरकार इसे लेकर सकारात्मक है। इस क्षेत्र के कलाकारों को आर्थिक मजबूती देने के लिए जुलाई में ही उपेंद्र महारथी शिल्प संस्थान के निदेशक की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय कमेटी बनाई गई है, जिसकी रिपोर्ट आने के बाद उद्योग विभाग कुम्हार समाज के लिए कार्य योजना तैयार करेगी। बिहार में खेल विश्वविद्यालय की स्थापना का रास्ता हुआ साफ। बिहार में जल्द ही खेल विश्वविद्यालय बनने वाला है। इसे लेकर विधानसभा में विधेयक पास हो गया है। इस विधेयक को कला संस्कृति एवं युवा मंत्रालय की तरफ से पेश किया गया था। बताते चले कि अभी तक गुजरात, पंजाब, असम, तमिलनाडु और राजस्थान में खेल विश्वविद्यालय खोले गए हैं। बिहार अब इसे स्थापित करने वाला छठा राज्य बनने जा रहा है। बताते चले कि इसकी स्थापना हो जाने से बिहार स्पोर्टिंग पावर के रूप में विकसित होगा। साथ ही यहाँ के खिलाड़ी विभिन्न तरह के प्रशिक्षण इस स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में ले सकेंगे। इस यूनिवर्सिटी का मुख्यालय राजगीर में होगा और वहां बन रही स्पोर्ट्स अकादमी भी इसके अंतर्गत ही आएगी। साथ ही महिला अभ्यर्थियों के लिए आरक्षण का विशेष प्रावधान रहेगा। बिहार में कई किस्म के धान के स्वाद विदेशों तक पहुंच रहे। बिहार की प्रमुख फसल धान की विभिन्न किस्मों को यहां उगाया जाता है। यहां परंपरागत के साथ ही सुगंधित किस्मों के चावल का उत्पादन हो रहा है, जिसकी पहुंच देश के साथ साथ विदेशों में भी फैल रही है। धान उत्पादन के बारे में बताते हुए बिहार राज्य बीज निगम के मार्केटिंग हेड का कहना है कि सूबे के मगध क्षेत्र में बासमती और कस्तूरी किस्म की खेती खूब की जा रही है, जो कि उन्नत किस्म के धान होते हैं। इस क्षेत्र में करीब दस हजार हेक्टेयर में इसकी खेती हो रही है, जहाँ उत्पादन तीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर हो रहा है। इन चावल की कीमत बाजार में सौ से एक सौ पचास रुपए प्रति किलो तक है। वहीं कैमूर रोहतास में सोनाचूर धान, चंपारण में मिर्चैया धान, पटना में बासमती का उत्पादन बढ़ा है, तो वहीं भागलपुर के कतरनी चावल की मांग नेपाल, भूटान और मालदीव के साथ ही स्विट्जरलैंड, अमेरिका और सऊदी अरब तक होने लगी है।
वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में नए प्रजातियों का हुआ खुलासा। बिहार के वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के लिए एक अच्छी खबर आई है। यहां से जंगली जीव जंतुओं की ग्यारह नई प्रजातियों की पहचान हुई है। यह पहचान कैमरे में रिकॉर्ड की गई है। दरअसल बाघों की गिनती के लिए अलग अलग स्थानों पर कैमरा लगाए गए थे, जिसमें दुर्लभ जीवों की गतिविधियों को भी रिकॉर्ड किया गया है, जो कि अब लुप्त प्राय माने जाते हैं। कैमरे में क्लाउडेड तेंदुआ, सफेद कान वाला रात का बगुला, चार सींगों वाले मृग, बकरी मृग, बर्मिज अजगर, भारतीय भेड़िए, नेवला, चित्तीदार बिल्ली, होरी बेलिड गिलहरी, yellow throated marten, Himalayan serow जैसे जीवों को वीडियो में रिकॉर्ड किया गया है। इनमें से कई जीव ऐसे हैं जो दशकों पहले विलुप्त हो गए थे और कुछ ऐसे हैं जो दुनिया के दूसरे देशों में बड़ी मुश्किल से नजर आते हैं। ऐसे में इसे बड़ी उपलब्धि माना जा रहा है। अवैध Balu khanan पर सरकार की कार्रवाई को मिला कांग्रेस का समर्थन। बिहार सरकार द्वारा अवैध Balu khanan को लेकर सख्त कार्रवाई करते हुए जांच रिपोर्ट में दोषी आई ए एस और I P S अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया, जिसके बाद विपक्षी पार्टी की प्रमुख दल राजद और कांग्रेस ने अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। राजद इसे बड़ी मछली को फंसाने से बचाने की कोशिश बता रही है, तो वहीं कांग्रेस के विधायक की तरफ से इस कार्रवाई को समर्थन मिला है। इस बाबत भागलपुर से कांग्रेस विधायक अजीत शर्मा ने सरकार की कार्रवाई को स्वागत योग्य बताया और कहा कि यह कार्रवाई छोटी है, लेकिन बालू तस्करी को रोकने के लिए बड़ा कदम है। उन्होंने आगे कहा कि इसमें बिहार के कई अधिकारी संलिप्त हो सकते हैं, इसलिए सरकार को बालू खनन वाले जिलों के सभी अधिकारियों की जांच करनी चाहिए। खत्म हो गई है जेईई मेंस के तीसरे चरण की परीक्षा। बीते दिन मंगलवार को देश भर में जेईई मेंस के तीसरे चरण की परीक्षा संपन्न हो गई। इस दौरान बिहार सहित देश के अलग अलग केंद्रों पर शांतिपूर्ण तरीके से परीक्षा कराई गई थी। इस दौरान गणित और फिजिक्स के पेपर ने छात्रों को उलझाया, तो वहीं केमिस्ट्री के पेपर स्कोरिंग रहे। सूत्रों के मुताबिक तीसरे चरण की परीक्षा का रिजल्ट अगस्त के पहले सप्ताह में जारी किया जा सकता है। इससे पहले मॉडल आंसर को कुछ दिनों में जारी कर दिया जाएगा, जिसके बाद छात्रों को एक से दो दिनों के लिए आपत्ति का मौका दिया जाएगा। बताते चले कि अब चौथे चरण की परीक्षा अगस्त के आखिरी दिनों में होगी, जिसके लिए एडमिट कार्ड दस अगस्त तक जारी कर दिया जाएगा। बिहार में मानसूनी चक्र फिर से हुआ सक्रिय। बिहार में मानसून एक बार फिर से सक्रिय हो गया है। लगभग तीन हफ्ते तक मानसून थोड़ा सुस्त पड़ गया था, लेकिन अब एक बार फिर से बिहार के अंदर मानसून एक्टिव नजर आ रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक ट्रफ रेखा और साइक्लोन सर्किल के असर के कारण बिहार के ज्यादातर जिलों में बारिश रिकॉर्ड की गई और अगले कुछ दिनों तक यह सिलसिला जारी रहेगा। बिहार में फारबिसगंज के अंदर सबसे ज्यादा एक सौ बीस मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। राजधानी पटना समेत कई जिलों में बीते दिन मंगलवार को दिन भर आसमान में बादल छाए रहे और हल्की बारिश दर्ज हुई। वहीं मौसम विभाग ने अगले चौबीस घंटे तक अररिया, किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। बिहार पंचायत चुनाव की तैयारी अपने अंतिम चरण में पहुंची। बिहार में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारी अपने अंतिम चरण में है और इस बात की पूरी संभावना है कि अगले महीने चुनाव कराए जाएंगे। सभी जिलों में अपने स्तर से तैयारियां पूरी हो चुकी है, जिसके बाद आयोग के द्वारा तारीख जारी करने के साथ ही चुनाव समय से कराए जा सकेंगे। इस क्रम में कैमूर जिले में दूसरे राज्यों से प्राप्त अड़तालीस हजार ई वी एम मशीनों में से सत्रह हजार मशीनों में क्यू आर कोड जनरेट करने की प्रक्रिया को पूरा कर लिया गया है। इसके अलावा शेष बची ई वी एम मशीनों को राज्य के नौ जिलों में उनकी मांग के अनुरूप उपलब्ध करा दिया गया है। बताते चले कि जिन जिलों में जरूरत से ज्यादा ई वी एम पहुंच गए हैं वहां से ई वी एम को दूसरे जिलों में भेज दिया जाएगा, जहां पर कम ई वी एम मशीन पहुंचे हैं या फिर जहां मशीन की जरूरत है। दिवंगत शहाबुद्दीन के परिवार से मिलने पहुंचे Tejashwi Yadav. राजद के बाहुबली सांसद रहे दिवंगत नेता शहाबुद्दीन की मौत के बाद से पहली मर्तबा Tejashwi Yadav ने उनकी पत्नी और बेटे ओसामा से मुलाकात की है। हालांकि यह मुलाकात राजनीतिक तौर पर नहीं की गई थी। दरअसल शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब की तबीयत बिगड़ने के कारण पटना के पारस अस्पताल में वे भर्ती थी, जिसके बाद सूचना मिलने पर विपक्षी नेता Tejashwi Yadav ने पारस अस्पताल पहुंचकर उनका हाल समाचार जाना। इस दौरान तेजस्वी ने उनके बेटे ओसामा शहाब से भी मुलाकात की। बताते चले कि शहाबुद्दीन की मौत के बाद से ही राजद के कई नेताओं ने उनके परिवार से मुलाकात की थी, जिसके बाद से उनके परिवार वाले इस बात से खफा भी थे कि आर जे डी के शीर्ष नेता मुलाकात के लिए नहीं आए। बिहार विधानमंडल में अनुपूरक विवरणी हुआ पेश। बिहार विधानमंडल में साल दो हज़ार इक्कीस बाईस के आय व्यय से संबंधित पहले अनुपूरक विवरणी को पेश कर दिया गया है, जिसमें कुल मिलाकर सत्ताईस हजार पचास करोड़ रुपए खर्च करने की मांग की गई है। योजना मद में चौदह हजार एक सौ इकसठ दशमलव नौ शून्य आठ दो करोड़ रुपए, स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय में बारह हजार आठ सौ पचासी दशमलव शून्य पाँच आठ छह करोड़ रुपए और केंद्रीय क्षेत्र योजना मद में तीन हजार दो सौ पंद्रह करोड़ रुपए के प्रस्ताव हैं। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन से जान गंवाने वाले व्यक्ति के निकटतम आश्रित को अनुदान के लिए दिए जाने के लिए तीन सौ करोड़ रुपए प्रस्तावित किया गया है। एक सौ बरासी करोड़ रुपए का प्रस्ताव पंचायत चुनाव के लिए, पटना मेट्रो रेल परियोजना के लिए चार सौ करोड़ रुपए और बिहार को सुर्खियों में लाने वाली मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना के लिए एक सौ चौरानवे दशमलव सात दो करोड़ रुपए प्रस्तावित किए गए हैं। कोरोना पॉजिटिव कृणाल पांड्या के संपर्क में आए सभी आठ खिलाड़ी हैं नेगेटिव। भारत और श्रीलंका के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मैच बीते दिन भारतीय ऑलराउंडर कृणाल पांड्या के कोविड पॉजिटिव होने की वजह से टाल दिया गया था। हालांकि उनके संपर्क में रहे आठ खिलाड़ियों की R T P C R test report negative आई है। वहीं भारतीय टीम और श्रीलंकाई टीम के सभी खिलाड़ियों की कोरोना जांच रिपोर्ट निगेटिव आई है। ऐसे में माना जा रहा है कि आज मैच को लेकर कोई अड़चन ना हो और तय समय के मुताबिक आज भारत श्रीलंका के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जा सके। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार अवैध Balu khanan को लेकर बिहार सरकार की तरफ से की जा रही कार्रवाई काफी है या नहीं? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बिहार से जुड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहे Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।